नमस्कार दोस्तो ग्यानी स्टूडियो में आप सपी का बहुत भूस वागत है उमीद करती हूँ कि आप सब सस्थ होंगे दोस्तो बहुत सारे लोगों को हाथ पेरों में दर्द होने के साथ साथ पूरे बदन में दर्द होने की समस्या और सिकायत रहती है दोस्तों ये जो इस तरह का डर्द है ये कई कारणों से हो सकता है जैसे कि यदि आप जादा महनत का काम करते हैं या फिर कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि अभी कभी आपको कोई चोट लगी हो तो अगर अंदूरूनी चोट होती है तो इसकी वज़े से भी आपके सरीर में दर्द बना रह सकता है दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा ही बहुती आसान आयरुविदिक नुस्का बताने वाली हूँ जो कि आपके किसी भी तरह के बदन दर्द को जट से दूर कर देगा दोस्तों यदि आप इसी तरह के और वीडियो चाहते हैं तो आप मेरे जन को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों बदन दर्द के लिए आप लहसुन की चार पीस ले लीजिए और उन्हें छील कर 30 ग्राम सरसों के तेल में डाल दें अब इस सरसों के तेल में दो ग्राम या आथा चमस लगवक अजवाइन के दाने डाल कर आप इसे धीमी आज में पकाएं लहसुन और अजवाइन जब तक काली नहीं पड़ जाती तब तक आप उसे पकाते रहें इसके बाद आप उस तेल को नीचो अतार लीजिए और इसे हलके हलके गर्म तेल से अपने सरीर पर मालिस करिए इससे आपके किसी भी तरह के दर्द यदि आपको किसी भी तरह के सरीर में किसी भी तरह का दर्द है तो इससे आपको राहत मिलेगी और यह दर्द दीरे-दीरे कम होने लिएगा और कुछ समय बाद यह दर्द होना आपको बंद हो जाएगा दोस्तो उमीद करती हूँ यह जानकारी आपको पसंद आई होगी यदि यह जानकार्य आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए साथ की साथ सेयर कीजिए और वैल आइकन को भी दवाईए ताकि इसी तरह के वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास तक पहुंच सके